ही दोस्तों वल्कम बैक टो माई चैनल गार्डेन नीचे स्लवर मैं आई होब आप सभी अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ गुलाब के कुछ इंपोरटनस टिप्स के बारे में या केर के बारे में आप देख सकते कुछ पत्ते पीले पर चुके हैं फिर दन ये जो ब्रांच आप देख रहे हैं ये कितना हेल्दी दिख रहे हैं अब सोचिए पूरा प्लांट के पत्ते एकदम से मुर्झाए हुए है नहीं है पते कर्ल हो चुके है पीले हो चुके लेकिन यह जो ब्रांच है कितना हरा भरा है देखे नीचे से इसका निकला हुआ है पोशन वो भी कहां से देखी धा दिखा रही हूँ यह यह ग्राफ्ट पॉइंट के जस्ट नीचे से निकला हुआ है यह आपका जंगली स्पी आपका hybrid variety होता है तो देख सकते हैं पत्ते क्या है ना growth नहीं हो रहे है प्लस ये जो पत्ते है सूख जा रहे है कुछ पीले पर जा रहे तो इसके symptoms ना एकदम easy है कि इसमें potash की कमी हो गई है और ये देखिए जैसे ये tip point देख सकते हैं ये सूख चुकी है पत्ते पूरे हरे है, मुलायम पत्ते है लेकिन इसका जो tip part है ये सूख चुका है मतलब इसका growth कहा से होगा ये क्या होता है आपके जब plant में potash की कमी हो जाती है बहुत लग ऐसा होता है कि मैं भी बहुत बार बोलती हो mix fertilizer यूजर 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 करे नहीं कभी कभी होता है कि आप थोड़ा सा चीजों को देखे absorb करे, study करे पहले की plant में क्या चीज़ की कमी हो रही है बहुत टाइम वीडियोस में भी सही चीज़े नहीं होती है जितना आप study करेंगे उतना आपको पता चलेगा कि क्या होता है तो देखिए आपे मैं सारे जितने भी सुखे ब्रांचे से पीले पत्ते है सबको मैं cut कर दे रही हूँ इससे क्या है ना मैं अगर अभी खार देती हूँ या तरीके से grow होगा सो simple सा है कि इसमें putash की कमी हो जाने से अपके पौधे में इस तरीके से growth नहीं होता है पत्ते पीले पर जाते है growth नहीं होता है दूसरी चीज़ putash देने से क्या फायदा होता है putash देने से आपका जो root होता है वो बहुत स्ट्रॉंग होता है यहां पर देखिए जैसे रूट यहां निकलने लग गया है हाला कि यह पानी देने के तरीके से होता है जब भी मिट्टी आप डालें इस चीज का ध्यान रखिएगा इसका जो ग्राफ्टेट पार्ट है उसको निकाल दीजेगा नीचे से ब्रांचे साने लग जाएंगी कभी भी ढख मत दीजेगा जैसे इसमें भी ढख चुका है इस तरीके से इसका गाट टाइप का दिखता है इसको निकाल दीजेगा कभी-कभी पादे में थोड़ी-थोड़ी मिट्टी भी डालनी चाहिए उपर से या कुरच देना चाहिए कुरफी की सायता से अच्छे से मिट्टी को बुरबुरा कर देना चाहिए जिससे कि अब प्लांट ग्रो होने में अच्छा होता है तो मैं यहाँ पे पुटाश यूज़ कर रही हूँ थोड़ी थोड़ी मातरा में प्लांट के हिसाब से मैं यहाँ पे पुटाश यूज़ कर रही हूँ क्योंकि प्लांट जो है उसको फ्लारिंग के लिए उसके अच्छे ग्रोथ के लिए जब भी आपके प्लांट में फ्लारिंग ना हो फ्रूटिंग ना हो तो अब समझ जाएगा फ्लांट में पुटाश की कमी है इस वज़े से आपका फ्लारिंग नहीं हो रही है तो अभी क्या है ना सीजन है रोस जो गुलाब का है अभी सीजन है फूल खिलने का बड़िया तरीके से और इसमें मैं ट्रिम कर चुकी हूँ अच्छे से कटाई कर द तो प्लांट के लिए हानिका रख होता है यहाँ पे देखिए इसमें भी थोड़े थोड़े भी पत्ते आजीब से हो गया है तो खात देना बहुत ज़रूरी होता है तो यह दुस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, helpful लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर की चैनल पर फर्स टाम विजिट करें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को ज़रूर प्रेस किज़ें जिसे आपको नएस वीडियो उसकी अफडेट की नोटिविकेशन आती रहेगी मिलते हैं नेक्स वीडियो पर बाई बाई